इस इस इनवलीडिया हलो और वेलकम इस वीडियो में आपको Autodesk Maya 2020 का इंटरफेस का टूल बॉक्स, चैनल बॉक्स, एन एट्रिबूट एडिटर के बारे में बताऊंगा तो आएए देखते हैं यहाँ पर टूल बॉक्स क्या है टूल बॉक्स क्या होगी हम लोग का, a collection of tools इसमें वो सारा tools है जिससे हम लोग यहाँ 3D space में जितना भी objects है उन सब को हम लोग इन tools के जरीए manipulate कर सकते हैं manipulate करना मतलब उसमें बदलाव लाना, उसमें change करना या changes करना वो सारे को manipulation कहते हैं और यहाँ पर वही सारा tools है जिससे हम लोग किसी भी object को manipulate कर सकते हैं और यह किसी भी area of 3D workflow में काम आता है ठीक है चाहिए आप rigging कर रहे हो, animation कर रहे हो या फिर effects and dynamics, सब में यह tools का ज़रुरत पड़ेगा ही पड़ेगा इसमें mainly कौन कौन सा tools दिया हुआ है पहला जो तीन tools दिख रहे हैं यह सारा selection tools है इससे किसी भी object को select कर सकते हैं click करेंगे तो select होगा दूसरा और एक tool दिया हो, यह भी selection के लिए काम आता है बट यह drag and select ऐसा marquee draw कर सकते हैं उससे हम लोग select कर सकते हैं ठीक है, देखे select हो गया दोनों object और यहाँ पर third tool वो भी selection के लिए काम आता है बट वो अलग तर से select करता है objects को और यहाँ पर जो और बागी का तीन tools दिख रहा है यह है, इसमें पहला वाला है move tool इससे object को select करके उसको move कर सकते हैं किसी भी axis में, ठीक है, क्योंकि 3D है three dimensional world है, यहाँ पर तीन axis आपको मिलेगा x, y, z axis ठीक है तो हम लोग किसी भी axis में इसको move कर सकते हैं drag करके, और यहाँ पर second वाला जो tool है एकदम last second, वो वाला है हम लोग का rotate tool इससे हम लोग object को किसी भी axis में rotate कर सकते है, दीख रहा है, rotate हो रहा है ठीक है और यहाँ पर last वाला जो tool है, वो है scale tool scale tool से हम लोग किसी भी object को छोटा या बढ़ा कर सकते हैं यानि कि scale up and scale down कर सकते हैं ठीक है, तो यह सारा है वो tools, और यह tool box का काम और यहाँ पर अगर आएंगे इस section में तो इसको कहते है channel box, जैसे कि मैंने आपको बताया था, channel box किस काम आता है, channel box क्या करता है कि आप जब भी किसी object को select करते है ठीक है, सिर्फ जब select करेंगे तभी वहाँ पर कुछ display करेगे या show करेगा उसके अलावा वहाँ पर कुछ भी show नहीं करता है ठीक है, बहुत ज़वरी है कि आप कोई भी object या कुछ भी एक select करें जिसका भी आपर में वहाँ पर show करेगा, क्या show करता है वो उसका properties show करता है basic controls show करता है या वो सारा attributes show करता है जिसको हम लोग manipulate कर सकते है क्या manipulate कर सकते है यहाँ पर आपको दीख रहा है translate दिया हुआ xyz या xyz बोल सकते है rotate xyz and scale xyz and visibility दिया हुआ है और यहाँ पर आपको नाम भी दीख रहा होगा जहाँ पर rolling ball लिखा हुआ है यहां से हम लोग नाम चेंज कर सकते हैं, किसी भी object का, उसको या उसका position चेंज कर सकते हैं, translate x, y, z का मतलब उसका position यह coordinate शो कर रहा है 3D world में, और यहां पर उसका rotation है, ठीक है, वो भी हम लोग कर सकते हैं, देख रहा है, rotate हो रहा है, mouse से directly वहां से rotate कर सकते हैं, तो यह सारा properties को हम लोग यहां से भी channel box के through भी हम लोग control कर सकते हैं, यहां पर एक visibility का भी option दिया है, जिसको हम लोग toggle कर सकते हैं, 0 डाल के enter करेंगे, तो off हो जाएगा, 1 डाल के enter करेंगे, तो on हो जाएगा, मतलब वो show होगा, कि hide होगा, हम लोग control कर सकते हैं, ठीक है, तो channel box क करता है कि सबसे basic properties या basic set of properties या attributes शो करता है किसी भी object के लिए, जिसको भी हम लोग select करते हैं, और उसको हम लोग manipulate कर सकते हैं, तो यह most commonly used attributes या properties है, जो हम लोग को अक्सर ज़रुरत पढ़ता है, वही channel box शो करता है, ठीक है, और जहां तक attributator का बात है, तो attributator किसी भी objects related सब से advanced या complete set of properties डिस्पले करता है, शो करता है, यह सिफ translate, rotate, scale ही नहीं, बलकि shear और rotate order और भी उससे कई ज़ादा attributes या properties शो करता है, जो हम लोग change कर सकते हैं, या manipulate कर सकते हैं, ठीक है, तो attributator एकदम complete set of properties शो करता है, channel box में जितना properties शो करता है, वो तो है ही, उससे added या उसके अ मतलब channel box में आपको जो भी properties मिल रहा है, वो सारा आपको attributator भी मिल जाएगा, ठीक है, but other than that उससे भी ज़्यादा properties मिले गए, यानि कि किसी भी object या node से related जितना भी possible properties हो सकता है, जिसको हम लोग manipulate कर सकते हैं, वो सारा का सारा आपको attributator में show करता है, ताकि आप यहां से उन properties को manipulate कर सकें, या उन attributes को manipulate कर सकें, इसलिए इसको कहा जाता है, attribute editor, ठीक है, तो यह है, हम लोग का toolbox का का काम, channel box का का काम, और attribute editor का का काम, ठीक है, बाकी का interface हम लोग next videos में देखेंगे, until then, thank you.